श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? नवरात्रि की दिव्य रात्रियों में माँ आदिशक्ति दुर्गा की जो शक्ति है वो इस पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा होती है और जो भी आप उपाय करते हैं, जिन भी मंत्रों का जाप करते हैं, उनका प्रभाव आपके जीवन में पड़ता है। इसीलिए आज का जो हम आपको उपाय बताएंगे, केवल एक मोली के धागे से और एक रुपए के सिक्के से आपको उपाय करना है जो आपकी समस्याओं का अंत करेंगे। पूज्य गुरुदेव की कथा सुन करके, समझ करके प्रयास करते हैं कि आप तक उनके दिव्य उपाय बिल्कुल सरल विधि से, सरल तरीके से पहुंचाए जाएं, ताकि आप उन उपायों को कर पाएं। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और कमेंट में हमेशा की तरह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें। देखिए, ये जो उपाय है ये आप नवरात्रि के अष्टमी वाले दिन या नवरात्रि के नवमी वाले दिन भी कर सकते हैं, साथ ही साथ दोनों दिन भी कर सकते हैं, या अगर आपको आज करना है काल रात्रि की रात में तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं। आपको केवल एक मोली का धागा लेना है और एक रुपये का सिक्का लेना है। किस प्रकार से उपाय करना है आइए जानते हैं। देखिए, आप आपके घर में माँ दुर्गा की फोटो हो या किसी भी अन्य देवी की फोटो हो तो उनके सामने आपको एक घी का दीपक प्रज्वलित करना है और उनके सामने ये जो मोली का धागा है वो आपको रखना है और एक रुपये का सिक्का आपको रखना है। देखिए, ये अगर ये उपाय आप सप्तमी की रात कर रहे हैं यानी कि काल रात्रि, जो आपके जीवन से डर और भय को दूर करती है, तो उनके मंत्र का जाप करना है 108 बार, क्लीम एम श्री कालिकाय नमः। ठीक है, अगर आप महाष्टमी के दिन कर रहे हैं यानी कि माता महागौरी के मंत्रों का जाप करना है जो आपके जीवन से कष्टों को दूर करती है, श्री क्लीम ह्रीम वरदाय नमः, इस मंत्र का 108 बार जप करना है। यदि आप नवरात्रि के नौवें दिन माँ सिद्धिदात्री का दिन होता है और अगर आप किसी विशेष सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं, यदि आपका कोई कार्य नहीं हो रहा है, यदि आपको ज्ञान की प्राप्ति चाहिए, तो आपको नौवें दिन यानी कि नवमी के दिन ह्रीम क्लीम एम सिद्धये नमः इस मंत्र का आपको 108 बार जप करना है। देखिए, सप्तमी, अष्टमी और नवमी के दिन करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो आप एक भी दिन कर सकते हैं। मंत्रों का जाप कर लिया आपने, अब आपको क्या करना है, उस नाड़े के अंदर आपको एक रुपये का सिक्का बांध देना है। ध्यान रखिए, जैसे राखी होती है ना, तो बीच में आपको सिक्का बांध देना है और आसपास का जो नाड़ा है वो छोड़ देना है। ठीक है, अब आप क्या करेंगे, इस नाड़े को ले जा करके किसी भी देवी के मंदिर में आपको जाना है। यदि आप सप्तमी के दिन जा रहे हैं तो माँ काल रात्रि का नाम लेकर के अपने जीवन से भय को दूर करने की आपको प्रार्थना करनी है और ये आपको मंदिर के मुख्य द्वार पर आपको बांध देना है। यदि आप मंदिर के मुख्य द्वार पर नहीं बांध सकते हैं तो मंदिर में कहीं पर भी आपको ये बांध करके आ जाना है। अगर अष्टमी के दिन कर रहे हैं तो माँ महागौरी का नाम लेकर के इसे बांध करके आ जाना है। अगर नवमी के दिन कर रहे हैं तो माँ सिद्धिदात्री का नाम लेकर के आपको बांध करके आ जाना है। ठीक है, जो भी मनोकामना है वो आपको बांधते समय आपको बोल देनी है।
अगर तीनों दिन लगातार कर रहे हैं तो तीन सिक्के और तीन मोली के धागे आपको लगेंगे, ठीक है। आ गई इतनी बात समझ में। इस उपाय को करने से निश्चित ही ये एक संकल्प होता है कि माँ को वो पूरा करना ही होता है और निश्चित ही आपकी जो भी मनोकामना होगी वो जल्द से जल्द माँ परिपूर्ण कर देगी। तो इस प्रकार से ये अद्भुत क्रिया करनी है, बहुत ही आसान क्रिया है और आप ये कर सकते हैं। और ध्यान रखें, महाअष्टमी पर इस बार सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग का निर्माण भी हो रहा है और नवमी के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग का निर्माण हो रहा है। तो अगर आप ये उपाय इस दिन करते हैं तो बहुत ही लाभकारी सिद्ध होते हैं। ध्यान रखें, ये जो उपाय है यह आपको रात्रि में सूर्यास्त के बाद ही ये उपाय करना है। अगर कुछ भी चीज समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी मत करना। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।